भारत बनाम आयरलैंड के बीच खेले जा रहे पहले T20 अंतराश्ट्रे मुखाबले में आयरलैंड की टीम ने पहले वल्ले बाजी करते हुए 20 ओवर में 4 विकेट के लुकसान पर 108 रन बनाए आपको बता दे के आयरलैंड के लिए आज सरवाधिक रन स्कोरर 22 वर्ष ये हैरी टैकर रहे जिन्होंने नाबाज 64 रनों की पारी खेली हैरी टैकर ने अपनी पारी के दोरान 33 गेंदों का सामना करते हुए 64 रन बनाए जहां उन्होंने 6 चौके और 3 छक्के लगाए क्या भुबने शरकुमार क्या हार्दिक पांडिया आज इस 22 वर्ष ये हैरी टैकर ने भारती दिगज गेंदबाजों को एक करारा प्रहार किया आपको बता दे कि हैरी टैकर ने आखरी ओवर में आवेश खान के खिलाफ एक चौका और एक छक्का जड़कर अपनी टीम को एक अच्छे स्कोर तक पहुँचाया एक वक्त पर जब आईरलैंड की टीम 22 रनों पर अपनी तीन विकेट गबाद चुकी थी तो उसके बाद हैरी टैकर ने अकेले दम पर आईरलैंड को 108 रनों के जैसे विशाल स्कोर तक पहुँचाया बारिश को जए से ये मकाबला 12 ओवर का खेला जा रहा है लेकिन इसका असर आईरलैंड की बल्ले बाजी पर देखने को नहीं मिला क्योंकि हैरी टैकर ने अपने बलबूते टीम का सम्मान बचाया है हैरी टैकर ने अपनी इस पारी के दौरान कुछ ऐसे शौट खेले जो तेज गिनबाजों के खिलना मुश्किल होता है हैरी टेकर ने अपनी पारी के दौरान शुरुआत से ही अटैकिंग क्रिकिट खेली जहां उन्होंने लगातार हर ओवर में कम से कम एक बाउंडरी जड़ने का प्रयास किया हैरी टेकर ने आज सभी भारती गिनबाजों में जम कर मार लगाई जहां वो बड़ी शॉट लगाने से पीछे नहीं हटे आपको पता दे कि हैरी टेकर ने आज 64 रन लगाए हैं जो उनके टी ट्वंटी अंतराश्ट्रे करियर का सरवाधिक स्कोर है हैरी टेकर ने 33 अंतराश्ट्रे मकाबले खेलते हुए 38 तक लगाए हैं इस खबर में फिलाल इतना ही बाकी की तमाम खबरों के लियाब बने रहीए वन इंडिया के साथ